देश का जवान पैसों का भूका नहीं होता उसका असली सम्मान असली गौरव तो होता है कि वो देश की रक्षा करते हुए अपने प्राण न्योच्छावर कर दे और उसके बाद सैना के द्वारा जो उसे राज की सम्मान दिया जाता है उस पर उसके गाउं, शहर, परीवार प्रदेश देश को गर्व होता है, लेकिन जरा सोचिए कि अगर उसका वो सम्मान उससे छीन लिया जाए, तो फिर आप क्या कहेंगे, क्योंकि ऐसा ही कुछ हो गया है देश में और ये सम्मान छीन लिया है, देश की मोदी सरकार ने, वो वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ प्रदेश की रक्षा करते हुए, उन्होंने अपने प्राण नियोच्छावर कर दिये, सेना के दो जवानों के द्वारा जब उनके शव को उनके गाउं कोटली कला, प्राइवेट एम्बुलेंस से लाया गया, तो गाउंवाले बड़े ही आश्चर चकित हो गए, और उन्होंने पूछा, कि सेना के और जवान कहा है, और प्राइवेट एम्बुलेंस से क्यो लाया गया है, तो सेना के उन दो जवानों ने जवाब दिया, कि केंदर सरकार की नीती की वजए से उन्हें शहीत का दरजा नहीं मिलेगा और राज की सम्मान भी नहीं मिलेगा वो सब छोड़ करके चले गई ये वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ा ही वाइरल हो रहा है वालों ने अमरित पाल को अंतिम विदाई दी उसके बाद गाव वालों ने पुलिस स जवानों में भेदवाव किया जा रहा है ये सोशल मीडिया पर लिखा गया है इसके साथ ही पूरू गवर्नर सत्यपाल मलिक ने भी इस पर कड़ी आपत्ती दर्च किया है उन्होंने कहा कि देश की मोधी सरकार फौजीयों को खत्म करना चाहती है फौज को समाप्त करना च जवान अगर अपने प्राण देश की रक्षा करते हुए नियोचावर कर देता है तो उसे सहीत का दर्जा नहीं दिया गया है केंद्र की इस योजना में दोस्तों इस पूरे वीडियो पर आप क्या सोचते है क्या अगनिवीरों को राज की सम्मान मिलना चाहिए या नहीं म मिलना चाहिए मोधी सरकार ने जो अगनिवीर योजना लागू की है उसमें जो शहीत का दर्जा अगनिवीर को नहीं दिया जा रहा है उस पर आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए इस वीडियो को हर जगे शेर कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे कि हम और 72 सोतंत्र पत्रकारता कर सकें नमस्कार